इस बुलेटिन इस स्पॉंसर बाइ कॉटिल एकडमी रीवा अहिंसा के फुजारी हैं उनका प्रतीक है महात्मागानी को मैं समझती हूँ कि आज देश में किस तरीके से भाई भाई को आपस में लड़वा कर मॉब लिंचिंग करवा कर हिंदू मुस्लिम की जो लड़ाई लड़वाई जा रही है यह बहुत दुखद है और कहीं न कहीं इस मुद्दे को एक प्लैटफॉर्म मिलना बहुत जरूरी है इन्हीं बातों को त्यान में रखते हुए यंग इंडिया के बोल में इस तरह की बातों पर भी प्रकाश डाला जाएगा और इन मुद्दों को बड़ी बेबाकी से जन्ता के बीच लाया जाएगा अब इस एक बोर मांना चल लाए जाए जिसमें कुछ दोस्म देंगे रहा है देखिए आज WHO की एक रिपोर्ट पूरी दुनिया के सामने आई है जिसमें भारत देश में कोविड से हुई मोतों का जो आंकड़ा है वो 47 लाख का है जबकि मोधी सरकार ने ये आंकड़ा 4,81,000 बताया था मैं समझती हूँ आज देश में चर्मराई हुई हेल्थ सिस्टम जो हमारे देश में है उसका खुलासा हुआ है पूरी दुनिया के आगे और आज देश में हालात ये हैं कि लाउट स्पीकर्स पर लड़ाई हो रही है आजान और हनुमान चालिस सा के बीच में बहस हो रही है बहस का मुद्दा ये होना चाहिए कि कोविड के दौरान जो मौते हुई उन परिवारों को क्या कोई कॉम्पंसेशन देगी हैं मोधी सरकार बहस का मुद्दा ये होना चाहिए कि कितने मौते उक्सिजन की कमी से हुई है बहस का मुद्दा ये होना चाहिए कि आगे इन मौतों के को रोकने का कोई प्रावधान है सरकार के पास या नहीं बड़े दुख की बात है आज भी भारत्य जन्ता फार्टी के लोग हिंदू और मुसल्मान में लड़वाने की राजनीती कर रहे हैं नफरत की राजनीती फैलाई जा रही है मगर इस देश में कोविट से हुए नुकसान पर कोई बात नहीं करना चाहता कोविट से हुई मौतों के जो लोग है उनके परिवार को कोई कॉमपंसेशन नहीं देना चाहता यही बात मैं रखना चाहूंगी लाउट स्पीकर के विशय पर उन युवाओं और युवतियों की तलाश में हैं जो आज भारतिय जनता पार्टी के कारणामों को उजागर करने के लिए एक मंच धून रहे हैं हमारे नेता आदर्निय राहुल गांधी जी की सोच को आगे बढ़ाते हुए हमारे प्रभारी आदर्निय कृष्णा अलवरुजी हमारे आद्यक्ष आदर्निय बीवी श्री निवास जी ने हम राश्ट्रे प्रवक्ताओं को ये जिम्मेदारी दी है कि हम अपने प्रभार राजियों में जाकर यांग इंडिया के बोल सीजन टू को लॉंच करें और फिर उसे प्रुमोट करें आज हम देख रहे हैं देश में किस कदर लोकतंत्र की हत्या की जा रही है आज हम देख रहे हैं बेरोजगारी चरम पर है आज महंगाई आसमान चू रही है दिन प्रति दिन अपराद बढ़ते जा रहे हैं मगर सरकार के कान पे जू नहीं रहे हैं इन्ही मुद्दों पर आज हम चाहते हैं कि हमारा युवा अपनी आवाज को बुलंद करे यंग इंडिया के बोल भाषन प्रतियोगिता में आवेदन करके 31 मई तक आवेदन लिये जा रहे हैं HTML फॉर्म के जरिये 1 जून से लेकर 31 जुलाई तक जिलास तरिये प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा 1 अगस्त से लेकर 20 सितंबर तक प्रदेश स्तरिये प्रतियोगिताओं को आयोजित किया जाएगा 30 सितंबर 1 अक्टूबर और 2 अक्टूबर यानि की गांधी जयनती के दिन इसका Grand Finale दिल्ली में होगा जिसमें आप सभी साथी आमंत्रित रहेंगे हमारी एक ही कोशिश है कि जो युवा अपनी आवाज के लिए एक मंच की तलाश में है जिनके पास कोई राजनितिक प्रिष्ट भूमी नहीं है वो कृपया आगे आकर इस मंच पर आकर अपनी आवाज को जनता तक पहुंचाएं